Hello students, welcome to my channel KDS classes Chakalwanshi. मैं हूं संयोगिता सिंह और आज का हमारा टॉपिक है present Indefinite tense. पिछले वीडियो में हमने tense के बारे में पढ़ा था। अगर आप जानना चाहते हैं कि tense किसे कहते हैं तो आप चैनल पर जाकर tense का वीडियो देख सकते हैं। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि tense तीन टाइप के होते हैं, present tense, past tense and future tense. इन सभी टेंसों के चार चार सब टाइप होते हैं, indefinite tense, continuous tense, perfect tense और perfect continuous tense. Kinds of present tense: present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस tense. आज हम प्रेजेंट के पहले सब type present indefinite tense के बारे में पढ़ेंगे। Present Indefinite tense की पहचान होती है ता है, ती है, ते हैं, ता हूँ आदि शब्द मेन वर्ब मुख्य क्रिया के साथ वाक्य के अंत में आते हैं। जैसे वह पत्र लिखती है। अब इस सेंटेंस के लास्ट में लिखती है अर्थात ती है आया हुआ है। तुम दिल्ली जाते हो, जाते हो, ते हो अर्थात इस सेंटेंस के लास्ट में ते हो आया है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि present Indefinite tense वे सेंटेंस होते हैं जिनके लास्ट में ता है, ती है, ते हैं, ता हूँ आदि शब्द वाक्य के अंत में आते हैं, वो भी मेन वर्ब के साथ में अर्थात मुख्य क्रिया के साथ में।
तो आइए हम सीखते हैं कि इस tense के सेंटेंस को किस प्रकार बनाएंगे। सबसे पहले हम present Indefinite tense के अफर्मेटिव सेंटेंस अर्थात सकारात्मक वाक्य को बनाना सीखेंगे। सकारात्मक वाक्य वे होते हैं जिनमें कार्य किया जाता है, जैसे मोहन पत्र लिखता है, इसमें पत्र लिखने का कार्य हो रहा है। सीता गीत गाती है, ये सेंटेंस सकारात्मक वाक्य हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस की दो कंडीशंस होती है। पहली तो ये कि यदि sentence I, we, you, they तथा बहुवचन हो तो इसका ट्रांसलेशन हम किस प्रकार करेंगे। दूसरी ये कि यदि सब्जेक्ट ही, she, it या एक वचन अर्थात कोई नेम हो तो हम इसका ट्रांसलेशन किस प्रकार करेंगे।
अफर्मेटिव सेंटेंस में यदि सब्जेक्ट हमारा आई, वी, यू, दे तथा बहुवचन हो तो ट्रांसलेशन का प्रारूप इस प्रकार होगा। सबसे पहले तो हम सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद मेन वर्ब मतलब मुख्य क्रिया, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे और उसके पश्चात हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि tense के ट्रांसलेशन में ये तीन मुख्य चीज़ें ही मेन होती हैं, सब्जेक्ट, मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट। तो आइए सेंटेंस देखते हैं। तुम क्रिकेट खेलते हो, तो सबसे पहले हमें इस सेंटेंस का सब्जेक्ट लिखना है। तो सब्जेक्ट है तुम, तो तुम के लिए लगाएंगे यू। अब मुख्य क्रिया लिखना है तो मुख्य क्रिया है खेलते हो, तो you play और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट हमारा क्रिकेट ऑब्जेक्ट की कैटेगरी में आता है, तो you play cricket. वे गंगा जी में स्नान करते हैं, तो सब्जेक्ट क्या है वे, वे के लिए दे लगाएंगे। स्नान करते हैं मुख्य क्रिया है, उसके लिए हम बाथ लगाएंगे। अब कहाँ स्नान करते हैं? गंगा जी में, तो in the Ganga, they bath in the Ganga. हम आम खाते हैं, तो we eat mango. मैं घर जाता हूँ, तो सब्जेक्ट इसका है मैं, तो मैं के लिए आई, जाता हूँ, जाता हूँ के लिए गो, और किसी भी गंतव्य स्थान के लिए हम टू का प्रयोग करते हैं। और कहाँ जाता हूँ? घर जाता हूँ, तो आई गो टू होम। वे अस्पताल जाते हैं, तो सब्जेक्ट इसमें वे है क्योंकि अस्पताल जाने का कार्य वे कर रहे हैं, तो दे जाते हैं, जाना के लिए go to, they go to hospital. और यदि सब्जेक्ट हमारा ही, she, it तथा कोई भी नेम हो, अर्थात थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर हो, तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में यही सब्जेक्ट हमारे आते हैं, ही, she, it या फिर किसी भी व्यक्ति का नाम हो, चाहे किसी वो पुरुष का नाम हो, चाहे वो किसी लेडी का नाम हो, वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में आते हैं। अगर ये सब्जेक्ट हमारे हैं तो हमारे सेंटेंस बनाने का जो प्रारूप होगा वो होगा, सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को लिखेंगे और उस फर्स्ट फॉर्म में हम एस या ई एस को लगा देंगे और उसके पश्चात हम ऑब्जेक्ट लिखेंगे।
किस मुख्य क्रिया के साथ एस का प्रयोग करें और किस मुख्य क्रिया के साथ ई एस का प्रयोग करें। अगर आप ई एस का प्रयोग समझ जाएंगे तो बची हुई सभी मुख्य क्रिया के साथ हम एस का प्रयोग करेंगे। मुख्य क्रिया के साथ ई एस कब लगाएं? जिन मुख्य क्रियाओं के अंत में O, double S, C H, S H हो तो उसके अंत में ई एस लगाते हैं। जैसे गो से गोज, do से डज, मिस से मिसेस, कैच से कैचेस, पुश से पुशेस। जिन मुख्य क्रियाओं के अंत में कॉन्सोनेंट प्लस वाई हो तो वाई के स्थान पर आई हो जाता है, अर्थात वाई आई में कन्वर्ट हो जाता है और उसके बाद में ई एस लग जाता है। जैसे क्राई का क्राइज, मैरी का मैरीज, फ्लाई का फ्लाइज और ट्राई का ट्राइज। लेकिन जिन मुख्य क्रिया के अंत में वॉवेल प्लस वाई हो तो वहाँ पर आई ई एस नहीं लगेगा, बल्कि वहाँ पर केवल एस लगेगा। जैसे एस ए वाई से, अब वाई के पहले इसमें ए आया है और ए एक वॉवेल है तो इसलिए यहाँ पर से का सेज हो जाएगा और प्ले का प्लेज। अब ये जान गए कि किन मेन वर्ब के साथ ई एस लगेगा और बाकी सभी मेन वर्ब के साथ एस का प्रयोग हम करेंगे। तो आइए हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे सीता एक पत्र लिखती है। सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट हमारा सीता है, और फिर मुख्य क्रिया लिखेंगे, मुख्य क्रिया लिखती है तो राइट। अब मुख्य क्रिया में हम यस या ई एस लगाएंगे क्योंकि सीता हमारा सिंगुलर नंबर एक वचन है, तो राइट्स हो गया। एक पत्र, सीता एक पत्र लिखती है तो सीता राइट्स अ लेटर। वह फुटबॉल खेलता है, इसमें भी सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट हमारा वह है तो वह की ही लिखेंगे। अब मुख्य क्रिया लिखेंगे खेलता है, प्ले। इसमें भी हम एस या ई एस लगाएंगे मुख्य क्रिया में क्योंकि वह भी हमारा सिंगुलर नंबर एक वचन है, तो ही प्लेज फुटबॉल।
निगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य। तो आइए देखते हैं निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर कैसा होगा। सब्जेक्ट प्लस do या does plus not plus V one, verb की फर्स्ट फॉर्म, प्लस ऑब्जेक्ट। यदि सब्जेक्ट हमारा आई, वी, यू, दे तथा बहुवचन कर्ता के साथ डू लगाएंगे, और अगर हमारा सब्जेक्ट ही, she, it तथा एक वचन कर्ता होगा तो उसके साथ में हम डज का प्रयोग करेंगे। तो आइए एग्जाम्पल्स की मदद से इसे समझते हैं। जैसे मैं घर नहीं जाता हूँ तो हम कहेंगे I do not go to home. हम आम नहीं खाते हैं तो हम कहेंगे we do not eat mango. वह पुस्तकालय नहीं जाता है तो हम कहेंगे he does not go to library. Aman park में नहीं खेलता है तो हम कहेंगे Aman does not play in the park.
Present indefinite tense के इंटेरोगेटिव सेंटेंस को बनाना हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा और उम्मीद करती हूँ कि इस लेसन से आप बहुत कुछ सीखेंगे। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो मिलते हैं अगले न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।